नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नई पाम की वीडियो के साथ आपके अपने चैनल GO vlogs पे। दोस्तों, अगर हम इस हथेली को देखते हैं तो हथेली का आकार अगर देखोगे तो एक आयताकार हथेली आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। देखिएगा, अगर हमारी हथेली आयताकार होती है तो हम निश्चित तौर पे शारीरिक रूप से कम मेहनत करते हैं और मानसिक रूप से ज़्यादा हमें मेहनत करनी पड़ती है। दूरदर्शिता रहती है और हर चीज़ को एक एंगल से देखने की हम कोशिश करते हैं, एक नए नज़रिया से देखने की हम कोशिश करते हैं। हथेली की अगर रंगत देखें तो बहुत सुंदर है। आने वाले समय में सौभाग्य की प्राप्ति होगी और सुखद जीवन रहने वाला है, इस और जो है ये इशारा कर रही है। हथेली का अगर हम वर्तमान में देखें, बहुत सारी रेखाएं, अनगिनत रेखाएं एक दूसरे को काटती हुई यहाँ पर नजर आ रही है, जो वर्तमान समय को इंगित करती हुई दिखाई दे रही है। जब भी देखिएगा, साधारण सा और सुंदर सा देखने का तरीका है, बिल्कुल साधारण सरल तरीका है ये। अगर हमारी हथेली में बहुत सारी रेखाएं हों और एक दूसरे को काट रही हों, अनगिनत रेखाएं हों जिनका कोई मतलब ना हो, तो आपके जीवन में संघर्ष की स्थिति आने वाली है, इस और ये इंगित करती है। और ख़ास तौर पर उंगलियों के तीसरे पौर भी इस तरह के हों कि उनके बीच में कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में छिद्र दिखाई दे, तो आपके जीवन में आपकी हथेली में पैसा तो आएगा, लेकिन खर्चीला स्वभाव होने के कारण हथेली में पैसा टिक नहीं पाएगा। ये हथेली वर्तमान में यही बता रही है कि वर्तमान समय में संघर्ष की स्थिति है। पैसा अगर आ भी रहा होगा तो हथेली में टिकना थोड़ा मुश्किल यहाँ पे नज़र आ रहा है। अब हम हथेली का विश्लेषण करके देखने की कोशिश करते हैं। देखिएगा, आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा अनुरोध मैं आप लोगों से करना चाहूँगा। यदि आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जब ये वीडियो चल रही है इसके नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, आपको बटन दबाना है, साथ में घंटे का आइकन होगा उसको भी दबाना है, ऑल कर लेना है। सबसे पहले हस्तरेखा से संबंधित, पामिस्ट्री से संबंधित महत्वपूर्ण वीडियो देखने के लिए देखिएगा, हमारा जो GO vlogs है उसमें रियल हथेलियों का एनालिसिस रीडिंग की जाती है और हर हथेली में कोई ना कोई नई रेखा जरूर होती है। उसके ग्रह नक्षत्र किस भाव में बैठे हैं आपको वो देखने को मिलते हैं और हथेली की सिचुएशन देखने को मिलती है और बहुत कुछ आप जो है इससे समझ सकते हैं, सीख सकते हैं। यदि आप रुचि रखते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। और हाँ, एक चीज़ का थोड़ा हमें सहयोग ज़रूर दें कि आप जो है आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि आगे आप वीडियो की भावना में खो जाएंगे और लाइक जो है करना भूल जाएंगे। देखिएगा, जब भी हमारी हथेली में कोई राहु की रेखा निकलकर भाग्य की लकीर को काटती है तो संघर्ष तो बढ़ाती है, चिंताएं तो बढ़ाती हैं, लेकिन धन के भाव में भी अभाव की स्थिति पैदा करते हैं, खर्च ज़्यादा करते हैं और कई बार देखा गया है कि कदम कदम पर व्यक्ति को मुश्किलों का सामना भी करना पड़ता है। अगर वर्तमान समय में हम आपके धन के ग्रह को देखें, आचार्य बृहस्पति को देखें, तो आपकी हथेली में ये धन का ग्रह आचार्य बृहस्पति अभी साधारण अवस्था में बैठे हुए दिखाई पड़ रहे हैं। इस अवस्था में आपके अंदर थोड़ी सी साधारणता दे रहे हैं, सामान्य व्यक्तित्व यहाँ पे देते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। हाँ, हंसमुख स्वभाव रहने वाला है और देखा जाए तो दयालु होंगे, परोपकारी होंगे। आर्थिक पक्ष भी ठीक ठाक रहने वाला है, बहुत कम नहीं। यश की प्राप्ति के लिए आपके मन में सदैव झुकाव रहेगा। स्वतंत्रता और नेतृत्व की चाह आप यहाँ पे रखने वाले हैं। वहीं देखा जाए इसमें वर्ग के भी बहुत सुंदर जो है निशान सुंदर रूप से यहाँ पे बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। कहीं ना कहीं व्यक्ति अपने विषय में अच्छी टीचिंग की क्षमता रखता है। कुशल प्रशासक के व्यक्ति के अंदर गुण है। यदि ये बृहस्पति सुंदर और पुष्ट अवस्था में आते हैं तो अपनी, ध्यान रखिएगा यहाँ पे, अपनी लगन और अपनी मेहनत से व्यक्ति अगर नौकरी कर रहा हो तो उच्च पदस्थ अधिकारी निश्चित ही बनेगा। यदि व्यापार कर रहा हो तो व्यापार में विस्तार निश्चित ही होने वाला है। और दूसरा, इस रेखा से रेखा निकलकर यहाँ युक्ति बनाती हुई नजर आ रही है। ऐसे में व्यक्ति के अंदर राइटिंग स्किल्स की क्षमता है, साथ साथ में लीडरशिप के गुण भी अच्छे खासे हैं और विदेश यात्रा के मौके भी जीवन काल में बन सकते हैं। लेकिन तब जब गुरु बृहस्पति सुंदर और पुष्टतम अवस्था में यहाँ पे आए और दिखाई देते हैं तो और इस तरह से रेखाएं जो है जारी हैं। आपको अपनी जीवन काल में एक से ज़्यादा स्रोतों से जो है धन की प्राप्ति होगी और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी अध्यात्म के क्षेत्र में रुचि बढ़ेगी और उस क्षेत्र में जो है सफलता की भी प्राप्ति होने की संभावना यहाँ पे नजर आती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन वर्तमान समय में चाहे शिक्षा के क्षेत्र में हो, इंजीनियरिंग के क्षेत्र में हो, चिकित्सा के क्षेत्र में हो, मैनेजमेंट के क्षेत्र में हो या राजनीति के क्षेत्र में हो, इस क्षेत्र में अच्छी खासी प्रगति अभी नहीं दिखाई पड़ रही है, अभी नहीं दिखाई पड़ रही है। लेकिन जब ये पुष्टतम अवस्था में आएगा तो अपने जो क्षेत्र है उसमें नॉलेज तो बहुत सुंदर है, बेसिक नॉलेज बहुत अच्छी है, टीचिंग की क्षमता भी है। अगर इन क्षेत्रों में आप काम कर रहे हैं जो क्षेत्र मैंने गिनाए हैं, तो बृहस्पति के पुष्टतम अवस्था में आने पर अच्छी खासी कामयाबी आपको मिलती हुई नजर आ रही है। वहीं अगर देखा जाए तो वर्तमान समय में ये उंगली, ये उंगली और ये उंगली सबका झुकाव बीच की उंगली की तरफ है। ऐसे में शनि के नेगेटिव प्रभाव यहाँ पे देखने को मिल रही है। अगर जीवन में आपका सब कुछ सही भी होगा तो भी जीवन में खुशियों में कमी यहाँ पे मिलती हुई दिखाई दे रही है। वहीं शनि का जो क्षेत्र है उसमें शनि जो है वक्री अवस्था में दिखाई पड़ रहे हैं। देखिएगा, जब उंगली भी जो है सबका झुकाव मिडिल की ओर हो और शनि भी जो है वक्री अवस्था में हो तो शनि हमारा नौकरी का मालिक होता है, शनि हमारा जो है भाग्य स्थान का मालिक होता है। तो ये आपके चाहे नौकरी कर रहे हो चाहे व्यवसाय कर रहे हो, अड़चन डालने की कोशिश करता है और शनि बकरी होता है तो रोजगार छीनने की भी कोशिश करता है। आर्थिक रूप से व्यक्ति जो है कमजोर होने लगता है। और उंगलियों का जो तीसरा पोरवा है वो तो खर्चीला स्वभाव भी ज़्यादा बता रहा है। और भाग्य की जो लकीर है उस रेखा को कई रेखाएं, नाड़ी रेखाएं भी काट रही हैं, राहु की रेखाएं भी काट रही हैं। इसलिए यहाँ पे संघर्ष, धन की स्थिति में थोड़ा सा कमी, वहीं साधारण भाव में बृहस्पति का बैठना, सब थोड़ा सा मुश्किलें जो हैं जीवन काल में वर्तमान में तकरीबन ढाई साल तक जो है संघर्ष बहुत ज़्यादा रहेगा, इस और इशारा करती हुई यहाँ पे नजर आ रही है। तीन साल के बाद ही जीवन काल में धन के मामले में तरक्की दिखा रहे हैं और चाहे नौकरी कर रहे हो, व्यवसाय कर रहे हो, तभी विस्तार दिखाता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। उससे पहले कहीं ना कहीं जो है अगर देखा जाए तो संघर्ष ही यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है। वहीं आपका सूर्य भी देखा जाए तो कमज़ोर स्थिति में बैठे हुए हैं। वर्तमान में आप जितनी मेहनत कर रहे हैं, जितना परिश्रम कर रहे हैं, उस मेहनत का, उस परिश्रम का पूरा श्रेय, पूरा क्रेडिट आपको यहाँ पे मिलता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। आपकी हथेली में अच्छी अपॉर्चुनिटी भी आ जाए, आप उसको कैश नहीं कर पा रहे हैं। और चाहे आप नौकरी कर रहे हो, चाहे व्यवसाय कर रहे हो, उसमें अभी विस्तार नहीं दिखाई दे रहा है। और थोड़ा उलझन की स्थिति, थोड़ा कन्फ्यूजन की स्थिति आपका निम्न मंगल यहाँ पे दिखा, दिखाता हुआ दिखाई दे रहा है और डिसीजन लेने की क्षमता में यहाँ पे कमी देखने को मिल रही है। हाँ, आपकी छोटी उंगली जो है इस तरह से मुड़ी हुई है धन के मामले में, मन में सदा झुकाव ऐसे बना हुआ है और तीसरे पौरवे तक पहुँच रहे हैं मनी मैनेजमेंट में, कागजों के रख रखाव में। ऐसे में व्यक्ति सुंदर होता है और कहीं ना कहीं व्यक्ति व्यापारी होता है या उच्च अधिकारी ऐसे व्यक्ति होता है। लेकिन बुध का पर्वत थोड़ा सामान्य भाव में बैठे हुए हैं, वाणी की वो शक्ति नहीं दे पा रहे हैं जो शक्ति बुद्ध देता है। इस तरह से जो है ऊपर की ओर रेखाएं हैं, सेवा भाव बहुत अच्छा रहता है, एक से ज़्यादा भाषाओं का ऐसा व्यक्ति जानकार भी होता है, कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत सुंदर रहते हैं। लेकिन यहाँ पे इस तरह से थोड़ा बैठा होना, अपनी मन की बात पूरी तरह से व्यक्ति कह नहीं पाता है। और यहाँ पे इस तरह से उठा होना, छोटा काम भी व्यक्ति करे लेकिन उसमें नाम चाहता है। अगर हम यहाँ पे आपकी जीवन की रेखा को देखें, इस तरह से जीवन रेखा पीछे की ओर जाती हुई दिखाई दे रही है और यहाँ पीछे मुड़ती हुई दिखती है। परिवार के प्रति समर्पण की भावना है। उम्र बहुत अच्छी लंबी यहाँ पे दिखाई दे रही है, तिरसठ से लेके सत्तर वर्ष के बीच में। इस तरह से जो है यहाँ पे एक त्रिकोण बनता हुआ नजर आ रहा है। अचल संपत्ति का बहुत बड़ा लाभ आपको जीवन काल में तिरसठ से सत्तर वर्षों के बीच में निश्चित रूप से होगा। यहाँ पे एक चिन्ह जो है इस तरह से बन रहा है, पूरा नहीं बन पाया है। यदि पूरा बनता है तो ये अलग ही हिसाब बनाएगा। वैसे अगर देखा जाए तो इस तरह से ये बनता हुआ दिख रहा है, ये है और ये है। अगर ये मछली का चिन्ह पूरा बन जाता है और ये अभी बनने में जो है कम से कम ढाई सालों का समय लेगा, वही बात आ रही है, ढाई से तीन साल के बाद आपको क्रिएटिव बनाएगी। और इसका मुँह जो है बृहस्पति की ओर है, तो ज्ञान में जो आपका नॉलेज है और आपका जो काम है उसमें विस्तार कराएगी और अच्छा खासा जो है आपको यात्रा भी ये करवा सकती है और देखा जाए तो पैतृक संपत्ति का भी अच्छा खासा लाभ मिलता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। वहीं जीवन रेखा से निकलकर एक रेखा मस्तिष्क रेखा पे जा मिल रहा है और जीवन रेखा और ये सब मिलके एक त्रिभुज बनाता हुआ यहाँ पे नजर आ रहा है। देखिएगा, ऐसे में जो है अचानक धन की प्राप्ति भी हो जाती है। ऐसे में अचानक धन की जो है प्राप्ति भी हो जाती है। मगर ये स्पष्ट हो तो व्यक्ति अपने खर्चों से ज़्यादा कमाई करता है और इनकी जो अर्निंग होती है अस्थायी होती है। ये जातक जीवन में काफ़ी पैसा स्टोर करके चलते हैं। ये सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पे देखने को मिल रही है। वहीं अगर देखा जाए तो यहाँ पे भाग्य रेखा आपकी इस तरह से जारी है, मस्तिष्क रेखा इस तरह से जा रही है, एक रेखा आके इस तरह से आती हुई दिख रही है। निश्चित रूप से एक जो है त्रिभुज नुमा यहाँ पे दिखाई दे रहा है। जो आपने लॉटरी के बारे में पूछा, एक साइन ये भी है, हो सकता है लेकिन अभी नहीं है। अगर होगा तो तीन सालों के बाद जो है आपको इसका लाभ मिलेगा, अभी इसका कोई लाभ नहीं मिलेगा। अगर अभी आपने अगर कोई ट्राई किया तो धन हानि आपकी होगी, इसके सिवाय कुछ नहीं होगा। वहीं आपकी हृदय रेखा देखें, हृदय रेखा ठीक तो है, बृहस्पति का प्रभाव पड़ रहा है इसमें। दृढ़ निश्चयी होता व्यक्ति आदर्शवादी जीवन रखता है, लेकिन बहुत सारी रेखाएं काट रही हैं। तो ऐसे में रिश्तों के प्रति हो चाहे मन के प्रति हो, व्यक्ति का थोड़ा सा जो है गड़बड़ रहता ही है। अगर भाग्य रेखा को भी इस तरह से कई रेखाएं काटे तो आर्थिक रूप से जो है संघर्षों का व्यक्ति को सामना करना पड़ता है। देखिएगा, मैं सरल उपाय दूंगा और ये करने बहुत ज़रूरी है। भाग्य रेखा का उपाय करना जरूरी है, धन के ग्रह का उपाय करना जरूरी है। क्यों? भाग्य रेखा और Dhan rekha, धन ग्रह दोनों एक समान है। आपको अगर अपने जीवन में धन चाहिए, पैसा चाहिए, तो इन दोनों का विधि पूर्वक आपको उपाय करना है। यदि आपको अपने जीवन में विस्तार चाहिए, किसी भी काम का हो, तो उसके लिए सूर्य का आपको जो है पुष्ट करना जरूरी है। यदि जीवन काल में जो है उदासी नहीं चाहिए, खुशियों में कमी नहीं चाहिए, तो शनि का उपाय करना बहुत जरूरी है, यदि अड़चनों का सामना न करना पड़ा। दूसरा, एक रेखा यहाँ से निकलकर बुध की ओर जाती हुई दिखाई दे रही है, आपके अंदर ये व्यापारिक गुणों को बढ़ाती हुई दिख रही है। और जब बुध पुष्टतम अवस्था में आएगा और उसका सीधा प्रभाव इस रेखा पे पड़ेगा तकरीबन तीन सालों के बाद, तो निश्चित ही व्यापार में अच्छा खासा लाभ होने की यहाँ पे संभावना साफ तौर पर दिखाई देती हुई नजर आ रही है। लेकिन अभी खर्चीला स्वभाव है, संघर्ष है और चीज़ें भी मैंने जो है आपको पीछे बता दी है। आपका अंगूठा देखें तो पीछे की तरफ इस तरह मुड़ रहा है, लचीला है, परिस्थिति के अनुसार ढलने वाला व्यक्तित्व है। कम्युनिकेशन स्किल्स, चाहे आपकी उंगली हो चाहे अंगूठा हो, बहुत सुंदर दिखाई दे रहा है। अपनी बातों को लॉजिकल तरीके से दूसरों के सामने रख सकते हैं और इच्छा शक्तियाँ बहुत कुछ हैं जीवन में, अच्छी खासी इच्छा शक्तियाँ हैं। यहाँ पे आपका अगर दोनों पोरों के बीच में देखें तो अपने जीवन काल में अपने कमाए हुए पैसों से अपने घर का सुख निश्चित रूप से जो है मिलेगा, या पैतृक संपत्ति मिलेगी या पुश्तैनी घर का सुख मिलेगा, पर निश्चित तौर पे जहाँ यहाँ पे मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। भावुक किस्म के भी व्यक्ति होंगे और चंद्रमा इस तरह से गद्दीनुमा हो तो व्यक्ति जो है बहुत नाजुक हृदय के होते हैं, तहजीब पसंद होते हैं, अनुशासन से रहना बहुत सुंदर इनको लगता है। थोड़ा दिखावा करने की भी ये लोग कोशिश करते हैं, अपने को मेंटेन रखना, अपने को सज धज के रहना, अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी घड़ियाँ पहनना, अच्छे जूते पहनना, अपनी पर्सनालिटी को निखारना, ये चीज़ इन लोगों के साथ जुड़ी होती है। थोड़ी सी एक चीज़ का ध्यान रखना, अगर आप कोई अपना व्यवसाय कर रहे हो तो पार्टनरशिप का काम न करें, ये आपके लिए सूट नहीं करने वाला। आपका शुक्र का क्षेत्र बड़ा सुंदर है, बहुत तेजमय है, आप भी तेजस्वी होंगे। चेहरा भी आपका जिस तरह से शुक्र है सुंदर होगा। सुंदरता और आकर्षण आपके अंदर निश्चित रूप से विद्यमान होंगे। नई चीज़ों के प्रति रुझान रहेगा, परिवार का बहुत सुंदर साथ रहेगा। अगर वाहन नहीं है तो ढाई साल के बाद अच्छे खासे वाहन का सुख प्राप्त होगा। अपना घर का सुख प्राप्त निश्चित तौर पे होता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। थोड़ा बाह्य आकर्षण में ज़्यादा उलझ सकते हैं और इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखिएगा, लेकिन चमक और ग्लैमर होगा, ये चीज़ निश्चित है। एक रेखा, मंगल की रेखा सुंदर रूप में यहाँ पे दिखाई पड़ रही है, जो आपकी प्रतिभा को, आप आपकी तीव्र बुद्धि को यहाँ पे इंगित करती हुई नजर आ रही है। और आपको अपने जीवन काल में दूसरों का सहयोग बहुत अच्छा मिलता रहेगा और मिलेगा, और भगवान की भी जीवन काल में अच्छी कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। आप में सोचने और समझने की शक्ति विशेष रूप से मौजूद रहेगी और जीवन काल में यदि कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी आपके अंदर रहेगा। और जीवन काल में एक उद्देश्य लेकर आगे बढ़ेंगे, जब तक उस उद्देश्य की, उस लक्ष्य की प्राप्ति नहीं हो जाती है तब तक विश्राम नहीं लेंगे। सूर्य के पुष्ट होने पे, शनि के दोष रहित होने पे और बृहस्पति के पुष्ट होने पे, भाग्य रेखा के दोष रहित होने पर आपका जो व्यक्तित्व निखर कर आएगा, अच्छा खासा प्रभावशाली निखर कर यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और जीवन काल में जो है अगर मंगल सब सुंदर हो जाता है तो एनर्जेटिक स्वभाव यहाँ पे रहने वाला है। कायरता आपके जीवन में नहीं रहेगी और डिसीजन लेने की जो क्षमता है बहुत तीव्र यहाँ पे दिखाई दे रही होगी जीवन काल में। वहीं अगर हम देखा जाए आपका जो चंद्रमा है आपको मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा मजबूती दे रहा है, कॉन्फिडेंस लेवल जो है बहुत अच्छा रहने वाला है। शरीर में यदि कोई परेशानी रही भी तो मन हमेशा आपका मजबूत रहेगा और चंद्रमा आपका मजबूत है, निश्चित रूप से पाचन तंत्र भी मोटे तौर पर अच्छा रहने वाला है। शरीर का जो हार्मोनल सिस्टम है बढ़िया रहने वाला है, क्रिएटिव रहेंगे। माँ है तो माँ का अच्छा खासा सुख आपको मिलता हुआ यहाँ पे नजर आ रहा है। अच्छी सोच लिए हुए यहाँ पे नजर आ रहा है। आपका चेहरा भी सुंदर होगा, आप भी सुंदर होंगे। सुंदर ही नहीं, सुंदर कल्पनाओं को आप करने वाले होंगे। जीवन में महिलाओं का सहयोग भी अच्छा खासा यहाँ पे मिलता हुआ नजर आ रहा है। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है और जो उपाय भेज रहा हूँ उन उपायों को जो है करने की कोशिश करिएगा तो निश्चित ही जीवन काल में अच्छा खासा जो है आपको लाभ की प्राप्ति होगी। वैसे अगर हम बात करें तो ये भी जो है अचानक धन की ओर संकेत करती है, लेकिन ढाई से तीन साल के बाद ही जो लॉटरी का योग बन रहा है अभी नहीं बन पा रहा है। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए आज्ञा दीजिएगा। नमस्कार।